जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? जैसे कि आप सभी जानते हैं, मैं आपके लिए कुछ खास ऐसे ज्योतिष उपाय लेकर आती हूँ जिसको करके आप अपने जीवन की कैसे भी कष्ट परेशानियों से दूर कर सकते हैं। अगर घर में आपकी रोग, बीमारी, कष्ट है, धन संपदा की कमी है, रोज़गार की कमी है, आप किसी भी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, उस इंटरव्यू में आप सक्सेस नहीं मिल पा रही है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग पा रहे, तो कर लीजिए फिर प्रदोष के दिन प्रदोष समय काल पर एक छोटा सा उपाय। तो आपने करना क्या है, इस दिन आप बेलपत्र का वृक्ष आपके घर के आसपास हो, वहाँ पे आपने जाना है, आपने ये छोटा सा उपाय करना है। साथ में आपने आंवले के वृक्ष के पास जाना है। जैसे कि कार्तिक का महीना चला है, कार्तिक के महीने की शुक्ल पक्ष की प्रदोष तिथि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इस दिन कर लीजिए एक छोटा सा उपाय। आपको दो दीपक लेने हैं। दीपक आप एक तेल का लेंगे और एक शुद्ध देसी घी का दीपक। आप चाहे बेलपत्र के वृक्ष के पास जाएं या तो फिर आप आंवले के वृक्ष के पास, अगर दोनों ही आपके घर के आसपास है तो दोनों ही वृक्ष के पास ये उपाय आपने कर देना है। तो आप दो तेल के दीपक ले लेंगे, दो आप शुद्ध देसी घी के दीपक ले लेंगे। ये दीपक लेके आपने प्रदोष का समय, अब आपको मैं ये बता दूं कि प्रदोष काल का जो समय होता है वो कौन सा होता है, साढ़े पाँच से लेके साढ़े छः बजे का के बीच का जो ये एक घंटे का समय होता है, ये होता है प्रदोष का समय। तो इसी समय के बीच में आपने ये छोटा सा उपाय करना है। और जिसके जीवन में जो समस्या चल रही है या जो भी है, वो ये अगर उपाय खुद करता है तो अति उत्तम होगा। उसे अपने सर से लेकर पैर तक एक लाल धागा नाप लेना है। जो समस्या है, जो परेशानी है, वो बोलते हुए ये जो कलावा धागा है इसे आपने आंवले के वृक्ष में या तो फिर बेलपत्र के वृक्ष में बांधना है। साथ में आपने जो दीपक लिए हैं, और दीपक में ध्यान रखिएगा लंबी बाती बनाएंगे, आपकी हर समस्या दूर हो और आपकी हर एक चीज़ काफ़ी लंबे समय तक चले, धन संपदा लंबे समय तक चले, वंशंस में वृद्धि हो, आपको ज्ञान में वृद्धि हो, किसी भी समस्या का आप समाधान चाहते हैं तो वो जल्दी हो जाए। तो इसके लिए आपने ये दो दीपक प्रज्वलित करने हैं, एक शुद्ध देसी घी का और साथ में आपने तेल का। तो जब आप ये दीपक जला रहे होंगे तो ध्यान रखेंगे इस दीपक में आपने अपने सीधे हाथ की तरफ शुद्ध देसी घी का और उल्टे हाथ की तरफ तेल का दीपक प्रज्वलित करना है। इस तरह से आपने ये दीपक जला देने हैं। तो आपने इस तरह से दीपक जला दिया है। इसी प्रकार से आप आंवले के वृक्ष के पास भी इसी तरह से दीपक प्रज्वलित करें और अपनी मनोकामना बोलते हुए बेलपत्र वृक्ष की परिक्रमा करें साथ, और साथ ही आपने आंवले की वृक्ष की परिक्रमा करनी है। छोटा सा उपाय जरूर से जरूर प्रदोष तिथि पे प्रदोष काल पे करके देखिए, आपके जीवन की समस्त परेशानी दूर होगी। और संभव हो सके तो कम से कम आप तेरह प्रदोष ये उपाय करते रहे। आप दो तीन ये प्रदोष पे जब उपाय करेंगे आपके जीवन की समस्या बिल्कुल दूर हो जाए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आप मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती कुछ ऐसे ही ज्योतिष उपाय के साथ में जिसको करके आप अपने जीवन की समस्त परेशानियों को दूर कर सकते हैं। जय श्री कृष्ण आप सभी को।